नमस्कार, target with alok online institute में आपका स्वागत है। मैं हूँ विवेक मिश्र। 8 PM news bulletin में सबसे पहले हेडलाइंस पर एक नज़र। ब्लैक रॉक नाम के मैलवेयर को लेकर थ्रेट फैब्रिक कंपनी ने जारी की चेतावनी, मोबाइल यूजर्स की संवेदनशील जानकारी चुराने में है सक्षम। यूएई सरकार ने अमल को लॉन्च कर अरब देशों की सूची में रचा इतिहास, फरवरी 2021 तक मंगल की कक्षा में पहुँचने की है उम्मीद। तो आइए बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। हाल ही में एक नया ब्लैक रॉक नाम का एंड्रॉयड मैलवेयर खोजा गया, जिसको लेकर थ्रेट फैब्रिक नाम की एक निजी कंपनी ने चेतावनी जारी की। यह मोबाइल फोन उपयोगकर्ताओं की संवेदनशील जानकारी चुराने में सक्षम है। इस मैलवेयर को लेकर सूचना जारी की गई कि यह क्रेडिट कार्ड सहित Amazon, Facebook, Gmail, Uber, Tinder और नेटफ्लिक्स जैसे तमाम एप्लीकेशन से संवेदनशील जानकारियाँ चुरा रहा है। साइबर सुरक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि यह मोबाइल उपयोगकर्ताओं के लिए बड़ा खतरा है। साइबर विशेषज्ञों ने बताया कि ब्लैक रॉक मैलवेयर कोई नया नहीं, बल्कि यह जेरेस मैलवेयर के लीक हुए सोर्स कोड पर आधारित है। आपको बता दें कि यह मैलवेयर किसी भी नए एप्लीकेशन को डाउनलोड करते समय ही उसी के साथ हमारे फ़ोन में प्रवेश करता है। इसके बाद यह उन एप्लीकेशंस की निगरानी रखता है और जब उपयोगकर्ता उन एप्लीकेशंस में लॉगिन करता है तो यह इन सभी संवेदनशील जानकारियों को अपने सर्वर के पास भेज देता है। इसकी एक बात और ख़ास है कि जब मैलवेयर पहली बार एंड्रॉयड फ़ोन लॉन्च किया जाता है तो यह स्वयं ही ऐप की सूची में अपने आइकॉन को छुपा लेता है। इतना ही नहीं, यह एंटीवायरस एप्लीकेशन को भी असफल कर सकता है। गौरतलब है कि मैलवेयर एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर से संवेदनशील जानकारी चुरा सकता है। आमतौर पर अधिक पैसा कमाने के उद्देश्य से इसका निर्माण हैकर्स करते हैं, लेकिन हमेशा इसका निर्माण नुकसान पहुँचाने के ही उद्देश्य से नहीं किया जाता। साल 2016 में लोकी बॉट नामक एक मैलवेयर सामने आया था। बाद में प्रतिबंधों के बाद इसके सोर्स कोड को लीक कर दिया गया। इसी तरह साल 2018 में मिस्ट्री बॉट, पैरासाइट और 2019 में एक्सरेस आया। एक्सरेस के भी सोर्स कोड को सार्वजनिक कर दिया गया था। यूएई सरकार ने अरब देशों की सूची में इतिहास रचते हुए अपने पहले अंतरिक्ष यान को लॉन्च किया। अरब जगत के इस पहले यान को अमल या होप नाम दिया गया। संयुक्त अरब अमीरात ने मंगल ग्रह के लिए अपना पहला इंटरप्लेनेटरी होप प्रोब मिशन को H two A launch vehicle 42 से लॉन्च किया। आपको बता दें कि इस अंतरिक्ष यान को 15 जुलाई को ही लॉन्च करना था, लेकिन खराब मौसम के चलते प्रक्षेपण को 5 दिन के लिए टाल दिया गया था।
सात महीने की यात्रा के बाद यह यान फरवरी 2021 में यूएई के एकीकरण की पचासवीं वर्षगांठ के अवसर पर मंगल की कक्षा में पहुंचेगा। लॉन्चिंग के करीब डेढ़ घंटे बाद मार्स मिशन के डायरेक्टर ओमरान सराफ ने बताया कि यह सही सिग्नल भेज रहा है। संयुक्त राष्ट्र ने भी यूएई के इस मिशन की तारीफ करते हुए कहा कि यूएई का यह मार्स मिशन दुनिया के लिए एक योगदान है। इस मंगलयान की खास बात यह है कि इसमें ऊपरी वायुमंडल और जलवायु परिवर्तन का अध्ययन करने के लिए तीन उपकरण हैं और यह कम से कम दो सालों तक मंगल का चक्कर लगाएगा। यूएई ने जानकारी दिया कि वह पहली बार अलग अलग मौसम के दौरान मंगल ग्रह के वायुमंडल का पूरा दृश्य मुहैया कराएगा। मंगल अध्ययन के लिए होप सैटेलाइट अपनी स्थिति को भूमध्य रेखीय रखेगा। आपको बता दें कि जो रॉकेट लॉन्च किया गया है, उसे जापानी कंपनी मित्सुबिशी हैवी इंडस्ट्री ने तैयार किया। इस मिशन की कमान महिला साइंटिस्ट सारा अली अमीरी को सौंपी गई। और अब अंत में चलते चलते कुछ छोटी लेकिन महत्वपूर्ण खबरों पर एक नज़र। देश के प्रख्यात गणितज्ञ कांजीवरम श्रीरंगाचारी शेषाद्री का 19 जुलाई को 88 वर्ष की अवस्था में चेन्नई में निधन हो गया। उन्हें देश के तीसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। आपको बता दें कि कांजीवरम को बीजगणितीय ज्यामिति में उल्लेखनीय योगदान के लिए जाना जाता है। बीजगणितीय ज्यामिति में शेषाद्री कांस्टेंट उनके नाम पर रखा गया है। शेषाद्री ने अपने करियर की शुरुआत Tata Institute of Fundamental Research में स्नातक छात्रों के पहले बैच के रूप में किया था। उसके बाद साल 1985 में वह चेन्नई के गणितीय विज्ञान संस्थान में अपनी सेवाएँ देने चले गए। साल उन्नीस सौ नवासी में उन्हें स्कूल ऑफ मैथमेटिक्स शुरू करने का मौका मिला, जो स्पिक साइंस फाउंडेशन का एक हिस्सा था। साल 1988 में उन्हें रॉयल सोसाइटी का फेलो और 2010 में अमेरिका के नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस का फॉरेन एसोसिएट चुना गया। भारत में 20 जुलाई से उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 लागू कर दिया गया। इस नए कानून को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 की जगह लागू किया गया। नए कानून को लागू करने का उद्देश्य ग्राहकों के साथ होने वाले धोखाधड़ी को रोकना है। इस नए कानून के लागू होते ही ग्राहकों के हितों की रक्षा के लिए कई नए नियम लागू हो गए, जो पुराने कानून में नहीं थे। इस नए कानून के तहत बड़े नुकसान पर ग्राहक को पाँच लाख तक मुआवजा दिया जाएगा और सात साल की जेल भी होगी। वहीं उपभोक्ता की मौत होने पर दस लाख का मुआवजा और सात साल की जेल या आजीवन कारावास भी हो सकता है। इस कानून के दायरे में ई कॉमर्स कंपनियाँ भी आएँगी। भ्रामक विज्ञापन करने पर सेलिब्रिटी पर भी 10 लाख रुपए का जुर्माना लगेगा। साथ ही झूठी शिकायत करने वालों पर भी पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाए जाने का प्रावधान किया गया है। ब्रिटेन की सेना चीन का मुकाबला करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी के तरह प्रशांत महासागर में H M S Queen Elizabeth वाहक को तैनात करेगा।
इस पोत की तैनाती साल 2021 में किया जाएगा। चीन द्वारा लगाए गए हांगकांग सुरक्षा कानून की दुनिया भर में आलोचना हो रही है। इस कानून के तहत चीन का अब हांगकांग के रक्षा और बाहरी मामलों पर भी नियंत्रण हो गया है। हांगकांग के प्रमुख व्यापार साझेदार देश भी चीन द्वारा किए जा रहे तमाम परिवर्तनों से नाराज है। दक्षिण चीन सागर के विवादित क्षेत्र में अमेरिका पहले ही अपना युद्धपोत भेज दिया है। आपको बता दें कि चीन पर यह सारी कार्यवाही अंतर संसदीय गठबंधन के तहत किया जा रहा है। इस गठबंधन को इसी वर्ष जून में लॉन्च किया गया था, जिसमें Britain, Japan, Germany, Canada, Australia, Norway, Sweden और अमेरिका शामिल हैं। यह गठबंधन चीन की बढ़ती वैश्विक महत्वाकांक्षा का मुकाबला करने के लिए किया गया है। International centre for automotive technology यानी आईसीएटी द्वारा automobile solution portal for industry research and education यानी एस्पायर नामक एक ई पोर्टल लॉन्च किया है। इस पोर्टल का मुख्य उद्देश्य भारतीय मोटर वाहन उद्योगों को आत्मनिर्भर बनाने की सुविधा प्रदान करने के साथ विभिन्न संवर्ध तरीकों के साथ हितधारकों को एक साथ लाकर नवाचार एवं वैश्विक तकनीकी प्रगति को अपनाने में सहायता प्रदान करना भी है। एस्पायर वन स्टॉप सॉल्यूशंस के रूप में कार्य करेगा, जो प्रौद्योगिकी से जुड़े मुद्दों पर भारतीय ऑटो सेक्टर और शिक्षा से जुड़े लोगों को विशेषज्ञ राय के लिए एक साथ लाएगा। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज़ बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।